दोस्तों पोको जल्दी ही इंडिया में लॉंच करने वाला है अपने पोको M4 Pro स्मार्टफोन के एक 4G वेरेंट को जो कि एक रिप्रेंडड वेरेंट होने वाला है Redmi Note 11S स्मार्टफोन का with a different design and different camera setup तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इसी स्मार्टफोन के लिए प्राइज इस बाज़े वाले में तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहें इन तक चलिए शेयर हो करते हैं बात करें इसी स्मार्टफोन के design की तो दोस्तो कुछ ऐसा दिखने वाला है Poco M4 Pro 4G स्मार्टफोन यहाँ आपको back side में काफी बड़ा सा camera module देखने को मिलेगा जिसमें कि आपको 3 camera की housing देखने को मिलेगी LED flash यहाँ आपको देखने को मिलेगी तो overall design काफी अच्छा होने वाला है काफी बड़े है यहाँ आपको design देखने को मिलेगा मेरे को design काफी पसंद आया आप लोग को design कैसा लगा अप comment करके हमें बता सकते हैं बात करें सी smartphone की build quality तो दोस्तों यहाँ आपको plastic bag देखने को मिलेगी और plastic का frame यहाँ आपको देखने को मिलेगा तो overall यहाँ आपको plastic build देखने को मिलेगा और इस smartphone IP53 rated होगा तो dust and splash previous smartphone होगा बात करें सी smartphone की display तो यहाँ आपको 6.43 inches की full HD plus AMOLED display देखने को मिलेगी पोको की MC इसका पहला smartphone होने वाला है जिसमें की आपको AMOLED पैनल देखने को मिलेगा 90Hz का यहाँ आपको refresh rate देखने को मिलेगा 180Hz का test sampling rate होगा 1000 nits की peak brightness यहाँ आपको देखने को मिलेगी 700 nits का high brightness mode यहाँ आपको देखने को मिलेगा तो display यहाँ आपको काफी तकड़ा इसी smartphone में देखने को मिलेगा Pogo Game Series का पहला smartphone होने वाले है जिसमें की आपको इतना तकड़ा display देखने को मिलेगा high brightness है high refresh rate है AMOLED का पैनल है Corning Gorilla's production है तो display के मामने में आपको इसी smartphone में कोई दिक्का नहीं आएगी बात करें camera's की तो यहाँ आपको triple rear camera setup देखने को मिलेगा जिसमें की 64 megapixel का होगा main camera 8 megapixel का होगा ultra wide angle lens और 2 megapixel का macro lens आपको इसी smartphone में देखने को मिलेगा तो camera rear side से काफी अच्छा होने वाले है काफी तकड़े camera's होने वाले है Pogo Game Series का पहला smartphone है जिसमें आपको 64 megapixel का rear camera देखने को मिलता है बात करें selfies की तो यहाँ आपको 16 megapixel का center punchol वाला selfie camera इसी smartphone में देखने को मिलेगा तो selfie camera भी काफी अच्छा होने वाला ओवराल यहाँ आपको काफी तकड़े camera's इसी smartphone में देखने को मिलेगे बात करें performance की तो यहाँ आपको Mediator का Helio G96 प्रोसेजर देखने को मिलेगा जोगी October chipset है और Helio G95 का एक upgraded version है यहाँ आपको gaming performance अच्छी मिल जाएगी day to day use में भी दिक्कत ने आएगी overall performance काफी अच्छी आपको इसी smartphone में देखने को मिलेगी तो RAM and storage के मामल में भी आपको इसी smartphone में कोई दिक्कत ने को मिलेगी बात करें battery की तो यहाँ आपको 5000 ms की battery देखने को मिलेगी तो battery size तो काफी अच्छा होने वाला है काफी बड़ा होने वाला है और यहाँ आपको 33 watt की pro fast charging भी इस smartphone में देखने को मिलेगी बात करें multimedia की तो दोस्तों यहाँ आपको dual stereo speakers देखने को मिलेंगे and high-res audio certified होगा इस smartphone तो multimedia expects भी काफी तगला होने वाला आपका इस smartphone में multimedia का मामल में भी आपको इस smartphone में कोई दिकत नहीं आएगी बात करें operating system की तो दोस्तों इस smartphone MIUI 13 पे run करेगा जो कि Android 11 बेज़ड होगा जियां दोस्तों आपको इस smartphone में Android 11 out of the box देखने को मिलेगा बात करें connectivity तो यहाँ आपको dual 4G world देखने को मिलेगा dual band wifi होगा bluetooth 5.2 होगा gbass का support होगा NFC का भी support होगा और दोस्तों आप Poco का smartphone है तो यहाँ आपको आयर प्लास्चर भी इस smartphone में देखने को मिलेगा बात करें security की तो यहाँ आपको face unlock के साथ में side mounted fingerprint scanner देखने को मिलेगा AMOLED इस भी लोने का बावजूद भी side mounted FPS दिये जा रहा है cost cutting इसका reason हो सकता है बात करें ports और बटन्स की तो यहाँ आपको 3.5 mm headphone jack देखने को मिलेगा USB Tab Z charging port देखने को मिलेगा power on a button होगा and दोस्तो volume rocker बटन भी आपको इस smartphone में देखने को मिलेगा बात करें इस smartphone के कुछ और features की तो दोस्तो इस smartphone में आपको liquid cooling technology देखने को मिलेगी तो heating बगर का issue आपको इस smartphone में नहीं आएगा and यहावा को ZX6 linear vibration motors भी इस smartphone में देखने को मिलेगी तो haptic feedback भी आपको काफी कमाल का देखने को मिलेगा बात करें इस smartphone के color variants की तो दोस्तो इस smartphone आपको 3 color variants में इंडिया में देखने को मिल सकता है black, blue and poco yellow color में बात करें इस smartphone की Indian price की तो दोस्तो leaks की माने तो इस smartphone आपको इंडिया में 15-17,000 रुपे के price में देखने को मिलेगा and दोस्तो अगर smartphone इस price point पर launch होता है या फिर नहीं करना चाहेंगे आप comment करके हमें बता सकते है बात करें इस smartphone की Indian launch date की तो दोस्तो पोको ने officially confirm कर दिया कि smartphone 28th of February को इंडिया में launch होगा जी हां दोस्तो यहीं ती कुछ बात है जो मैं आपको Poco M4 Pro 4G smartphone के बारे में बताना चाहता था आज की वीडियो के लिए इतना ही वीडियो पसे लिए तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय बारत